देश 14 अप्रैल तक lockdown हुआ, नहीं माने 3 मई तक lockdown रहा, अब भी नहीं माने तो 17 मई तक घर में रहना है। घर बैठकर लोग करें भी तो क्या, व्हाट्सएप चला लेंगे, इंस्टाग्राम यूज़ कर लेंगे, फेसबुक देख लेंगे, टिकटॉक बना लेंगे। इसके बाद बचता है तो वो है टीवी। फिलहाल की जो कंडीशन है उसमें भले कितनी ही social media ऐप यूज़ कर लें, लेकिन टीवी के बिना लोगों का दिन गुजर जाना मेरे हिसाब से तो मुश्किल ही हो रहा होगा। आप लोग मुझे बताइएगा ज़रूर कि मैं सही कह रही हूँ या नहीं। अब टीवी की बात शुरू की है तो आपको ये भी बता दूं कि हाल ही में जब से lockdown लगा है तब से गवर्नमेंट ने रामायण को doordarshan पर फिर से स्टार्ट कर दिया है, ताकि लोगों का कुछ टाइम पास हो जाए और इस बहाने रामायण का थोड़ा सा ज्ञान भी बढ़ जाएगा। जब से doordarshan पर रामायण स्टार्ट हुई है तब से सुबह के 9 बजे लोग टीवी के सामने बैठ जाते हैं और शाम के 9 बजते ही वापस से टीवी के सामने नजर आते हैं। और लोगों की इसी कर्मठता की वजह से रामायण ने नया रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। जी हाँ, lockdown के इस दौर में रामायण को जितने लोगों ने देखा है शायद उस वक्त भी नहीं देखा होगा जब ये सीरियल आया था। रामायण ने एक रिकॉर्ड अपने नाम करते हुए अब तक सबसे ज़्यादा देखे जाने वाले धारावाहिक में अपना नाम दर्ज कर लिया है। फिलहाल की कंडीशन में रामायण सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला सीरियल बन गया है। रामायण को 7.7 करोड़ दर्शकों ने देखा है और इसी के चलते इस धारावाहिक ने एक नए विश्व रिकॉर्ड को अपने नाम कर लिया है और ये है सबसे ज़्यादा देखे जाने वाले धारावाहिक का रिकॉर्ड, जिसमें रामायण सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला धारावाहिक बनकर सामने आया है। सीरियल के एक बार फिर से फेमस होने से इसके कलाकारों को भी फिर से सम्मान दिया जाने लगा है, या ये कहें कि एक बार फिर ये लोगों के बीच फेमस हो गए हैं। रामायण में निभाए गए सभी किरदार के जो कलाकार हैं उन्होंने बखूबी अपना किरदार निभाया है और सारे किरदारों में अपने अभिनय से किरदार की असलियत को दिखाने की पूरी पूरी कोशिश की है। इन कलाकारों का ही कमाल है कि हम रामायण को इतने सरल और सुंदर तरीके से समझ और देख पाए हैं, इसलिए इस विश्व रिकॉर्ड का क्रेडिट इन कलाकारों को भी जाता है। रामायण के इस नए विश्व रिकॉर्ड के लिए धन्यवाद देने के साथ हम यही कहेंगे कि टीवी देखकर ऐसे ही नए-नए रिकॉर्ड बनवाते रहिए, लेकिन अपने घरों में रहिए और कोरोना से दूर रहिए।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.